प्रियूआ रिपिल्सर थे और जो अम्रे अपने अपनी प्रिविएस थे टि टि Lewis theory वो fair होती है इसके सामने क्यों क्योंकि उस theory के अंदर हमने ना तो bone angle किये थे ना उसकी geometry किये थी और इस theory के अंदर इसके क्या bone angle होगे क्या bone angle पे effect पढ़ने वाड़ा है क्या इसकी highlightation होगी तो start करते हैं valence cell electron pair repulsion theory मैं हूँ विक्य नारम आपके अपने प्यारे से youtube channel 3D classes पे और आज का first topic valence cell electron pair repulsion theory क्या है इसको करने से पहले मैं कुछ एक आपको hybridization के बारें बताऊंगा fully हम भी अपने next lecture के अंदर करेंगे क्या होता है hybridization कुछ एक point सबसे पहले hybridization कौन-कौन सी है और उसके लिए आपको z की value पताऊने जीए z क्या होता है यह total sum of bond pair total sum of bond pair and long pair किसी भी structure के अंदर कितने bond pair है और कितने long pair है उसका जो sum है जिसको उनकिसे denote करते है z से और इस z की value से हम आपको बताएंगे कि किसी भी structure का क्या hybridization वो शोग कर रहा है तो सबसे पहले यह gen key value आप कैसे calculate करोगे suppose मेरे पास कुछ एक example है for methane या हम कह सकते हैं ammonia है या water है अगर हम बात करें इसके अंदर जैन की value कैसे calculate करने है note कर लें क्योंकि एक simple सा click है आपके सामने और अगर आपने fully इसको prepare करना है कि इसकी hybridization कैसी होगी यह आपने next lecture के अंदर करेंगे इस unit के अंदर है टॉप बेकर तो सबसे पहले इसका wireless electron बताइएगा carbon में wireless electron कितने होती है 4 hydrogen में wireless electron कितने होती है 1 1 into 4 4 means 4 plus 4 8 और इसके अंदर इसके outer motion में electron कितने होती है 5 1 into 3 3 इसके अंदर कितना है 8 इसके अंदर hydrogen 2 और oxygen क्या outer motion में कितने है 6 means total कितने है 8 अब आपको इन value को divide करना है कितने से divide करना है वो दंग से note कर ले अगर आपकी value 8 से उपर है तो आपको divide करना है 8 से और अगर आपकी value 8 या 8 से कम है तो इसको आप 2 से divide करोगे फोर अगर यह 8 है to say means जो z की value आ रहेगी यहां पे कितनी है 4 यहां पे भी J की value कितनी आएगी 4 यहां पे भी J की value कितनी आएगी 4 means यह J की value हमने hybridization के इस की बहुत है कि क्या होगी इनकी hybridization उसके लिए थोगे आपकेंगे अगर हम बाक करें hybridization की तो तहले हो hydrisation नोट कर लें. अगर GED की value 2 है ? तो hydrisation क्या होगी ? GED की value 3 है तो क्या होगी ? 4, 5, 6 तो अगर GED की value 2 है तो उसमें hybridization क्या होने वादी है ? SP अगर 3 है तो क्या होगी ? SP2 अगर 4 है तो क्या होगी ? SP3 तो 1S का और थेन टीखे अगर 5 है तो क्या होगी SP3D और अगर 6 है तो क्या होगी SP3D2 यह है Z की value और इनकी Z की value से हमने क्या उता है इनका hybridization और यह पुरण आपरा टॉपिक हम अपने next lecture के बदर करेंगे आज कुछ एक इसके बारे में जान ली की क्या होता है hybridization कौन-कौन सी है SP, SP2, SP3, SP3D, SP3D2 तो सब से पहले अगर हम इनका structure बनाए carbon और इसके पास कितने hydrogen है 4 hydrogen है ammonia ammonia के अगर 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 बनाए तो simple atom यहां पे कौन है nitrogen और nitrogen के electron कितने होते हैं 5 और यह hydrogen hydrogen कितने बना रहा है 3 और इसके उपर क्या होता है एक lone pair तो सबसे पहले यह lone pair क्या होता है lone pair वो electron होते हैं जो रेक्ट नहीं करते हैं अगर हम आप तरी nitrogen के electron कितने हैं 5 तू उपर थे और यह 3 नीचे थे जो 3 नीचे थे उन्होंने hydrogen से क्या कर ली bonding कर ली means उनकी sharing होके covenant bond की formation होगी यह तो वो electron है जिन्होंने sharing नहीं की थी और इनकों क्या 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 है lone pair means एक pair के अंदर दो electron ऐसे होते हैं जो bonding नहीं करते जो bonding नहीं करते means जो वरी होते हैं उनकों क्याते है lone pair और यह हमने अपने previous lecture में भी आपको बताया था और इनका यह structure कैसे बनाए यह भी हमने अपने previous lecture में किया था कि इनके electron dot structure कैसे बनेंगे तो अगर हम बात करें Water की तो Oxygen countermost में elektron कितने होते हैं Six और Hydrogen countermost में कितने होते हैं one और यह Hydrogen इस Oxygen के electron से sharing करके कितने bond मना रहे हैं Two bond मना रहे है और यह चार electron जो bonding नहीं कर रहे इनको हम क्या बोलते हैं Lawn pair क्या मोलते हैं हम इनको Lawn pair जो शेरी करके bond की formation कर रहे हैं for example, hydrogen oxygen के electron के साथ में क्या रहा है sharing कर रहा है, और क्या बना रहा है? bond बना रहा है, but lone pair के जो electron है वो फ़री हैं, वो bond नहीं बनाते अब देखिएगा इन सभी में जो jet की value थी वो कितनी थी? 4 थी और यहाँ पर जो bond बनाते हैं, वो different है अगर हम बात करें, geometry और share की दोनों में क्या होता है, difference है वो difference क्या है, वो not tell है क्योंकि valence and electron pair repulsion tuning में अंदर हम आपको hybridization के बारे मताएंगे कि किसी structure की, electron dot structure की hybridization क्या होती है, उसकी geometry क्या होगी उसकी share क्या होगी और यह तिन्नों बाते आपने note करनी है इस theory के अंदर, और उसका, चोथा, उसका bond angle क्या होगा, पल्सन के कान bond angle क्या होगा, change होगा, वो भी हम आप करेंगी आजब, तो सबसे कर लें, आप इन तिन्नों में देखें, jet की value कितनी आई थी, 4, और जिसमें jet की value, 4 हो, उसमें कौन सी hydrogenation होगे, as, p, 3, और इसको यार रखने के लिए, आप एक बात और note कर लेना, 1s का और p में कितने हैं, 3, 3 और 1, 4, इसमें भी 1s का, 3p के 1d, total कितने होगे, 5, तो यह hydrogen note कर लेना, इसलिए आप किसी नी structure में hydrogen को शो कर सकते हो, by calculating jet, और jet की value आपने कैसे calculate करनी है, यह आपने आपको trick बताया है, एक दो example हम और भी लेंगे, तो सबसे पहले, आप इसमें देखिएगा, कि इनका bone angle क्या होगा, हम पहले example के दिरूँ उसको start करने हैं, उसके बार में हम अलग अलग आपको बताएंगे, आप इसमें देखिएगा, कि जो methane है, उसमें जो bone angle है, वो है 109.28 degree, इसके अंदर जो bone angle होगा, वो number 107 degree, और यहां पर जो bone angle है, वो है 104.5 degree, तो यह तिनों के अंदर, यह bone angle change क्यों है, अलांकि तिनों में क्या है, 4-4 bone बंड रहे हैं, means इसमें 4-4 bone pair है, इसमें 3 bone pair और एक lone pair है, इसमें 2 bone pair और 2 bone pair है, चारों में heart decision कितनी थी, 4 थी, बत इसमें जो bone angle है, वो change क्यों है, वो भी हम आज इसी theory के अंदर क्या करने वारे हैं, डिस्कस करने वारे हैं, सबसे पहले ही आपको मैं introduction दे रहा हूं, कि जो भी हम topi करने वारे हैं, इसमें क्या-क्या changes आएंगे, क्या-क्या changes आएंगे, कितने हमें structure बनाए हैं, तो सबसे पहले हैं, आपने long pair और bond pair की repulsion के कारण या long pair और long pair की repulsion के कारण ये कुछ changes आएंगे, ये अपनी theory के अंदर, next point के अंदर मैं आपको बताने वारा हूं, दूसरा, हमने hydration बता दिया आपको, bond angle बता दिया है, और इस bond angle के true, मतलब इसमें कितने long pair और कितने bond pair हैं, और इसमें इसकी geometry क्या होगी, ये main factor है, जिसमें चाओं के चाओं के चाओं क्या हैं, और आपको दिखाई दे रहा हैं, कौन सी geometry है, tetra, heddle, कौन सी है ये, tetra, heddle, first अबारा question था, second अबने क्या पर दा, bond angle के बारे के, third में आपको उता रहा हूँ, इसकी geometry क्या है, सबसे पहले, अगर इनकी jet की value same है, तो सभी की जो geometry है, वो क्या होने वारी है, same, means अगर jet की value 4 है, तो सभी की जो geometry होगी, वो भी क्या होगी, same, ये भी tetra, heddle, ये भी tetra, heddle, means तिनों की geometry क्य होता है, same, क्यों, क्योंकि तिनों में jet की value कितनी आ रही है, 4 आ रही है, दूसरा, अगर किसी भी structure के अंदर, long pair zero है, अगर किसी भी structure के अंदर, long pair zero है, तो उसकी geometry और जो shape है, वो क्या होगी, same होगी, for example, methane, methane के अंदर क्या कोई long pair है, नहीं है, it means इसकी geometry और shape की बात करें, तो वो क्या है, tetra, hydral, दूसरा, इसकी अंदर long pair है, तीन bond pair और यह क्या है, long pair, it means इसकी geometry और shape है, वो क्या है, different है, कैसे है, अगर आपको यह long pair में हटा रहूं, तो आपको इसकी जो shape है, वो कैसी दिखाए दे रही है, पीरा मीडल, means इसकी जो shape होगी, वो क्या होगी, पीरा मीडल, और इसकी geometry कैसी थी, tetra, hydral, means इसकी shape अलग है, और geometry अलग है, क्यों, due to presence of long pair, third में देखे, तो third जो motor का molecule है, इसमें भी two long pair है, it means यहां पे भी geometry, और इसकी जो shape है, वो क्या होने वाड़ी है, chain, इसकी geometry थी, वो कौन सी थी, tetra, hydral, और जो shape होगी, वो कौन सी होगी, इसको मिटा के देखीगा, कैसी होगी, मतलब यह बुड़ी होई है, V shape है, और इसको V shape भी करते हैं, हम इसको bend shape भी करते हैं, bend means बुड़ी होई है, और third हम इसको angular shape भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इसको angular shape, तो तीन तरह के आप इसमें shape show कर सकते हो, clear है, तो यह है, पहला portion हमारा hybridization, second हमने क्या बता है आपको, bond angle के बारे में, third मैंने आपको क्या बता है, geometry के बारे में, और fourth मैंने आपको क्या बता है, shape के बारे में, यह अपने एक example ही है, यह different table के साथ मैंने आपको explain करने बारा हूँ, तो इसको दुबारे से सुनिएगा, सबसे पहले हम इनकी hybridization को कैसे calculate करेंगे, जैड़ की value से, और जैड़ की value तो आज से आए थी, bond pair और lawn pair से, means किसी के अंतर कितने bond pair और lawn pair है, अगर जैड़ की value 4 है, it means lawn pair plus bond pair कितने में बिले बारे आपको, 4, for example, ammonia, इसमें 3 bond pair, 1 lawn pair, इसमें 2 bond pair, 2 lawn pair, इसमें 4 का 4, bond pair, means सभी में, जो total bond है, वो कितने आरे है, 4 है, और अगर, जैड़ की value 4 है, तो hybridization कौन सी होने बारी है, S पे 3, it means इन तिनों की hybridization कितने है, S पे 3 है, bond angle different है, क्यों है, ये भी हम discuss करते है, और इनकी geometry, same है, क्योंकि Z की value क्या है, same with gravity, और hydrogen क्या रहेगी, same, और जो shape J होई है, वो किसके कारण होई है, lawn pair के कारण की shape क्या रखती है, J क्यों रखती है, तो ये वारा कुछ एक introduction है, इसी के साथ में हम start करते है, balance, same electron pair ही पलसंती होई, और क्या है ये, वो note कर ले, क्या-क्या उसके rule है, पांच उसके rule है, वो note करे, सबसे पहला जो rule है, वो ये करता है, नमर वार, rule-not कर ले, जो सबसे पहला rule है, वो क्या बोलता है, वो ये करता है, कि जो lawn pair या बॉन पेर है, इनके जो electron है, ये आपस में क्या करते है कि दूजरे को repel करते हैं, ये आपस में क्या करने को क्या करने वाले हैं, Rimpel करते हैं और इनमें repulsion के काई bone angle क्या हो सकता है change भी हो सकता है अगर सारे के सारे bone pair है तो इंकी geometry और shape same होती है इसका bone angle भी change नहीं होगा पर जैसे ही bone pair आईगा तो जो इसकी shape है इसका bone angle है वो दो यह जाएंगे change हो जाएंगे Second Second है different electron pair have different order of repulsor means अलग-अलग pair है इनके पास में कौन-कौन से pair होते हैं वो आप note करिएगा सबसे बाइगरम बाग करें इनमें कौन-कौन से pair है तो वो pair है lone pair, lone pair फिर आता है lone pair, bond pair फिर आता है bond pair bond pair अब इनकी नोगा देखेगा अगर किसी structure के अदर दो यां-दो से ज़्यादा lone pair है तो उनकी repulsion सबसे ज़्यादा होती है then lone pair, bond pair then bond pair, bond pair means इसमें दो lone pair है तो इनके पीचे में जो ripulsion होगी वो सबसे ज़्यादा होगी then kolon pair bond pair फिर ये ripulsion और सबसे last में bond pair जो बोट फेर की जो पर से जगागं के एवो सबसे जदां भून सब जादा इस नहीं से से अगोड़न पर के भीछन यहां करिक है यू सबसे जाइब थर्ड जो है इस लोन पिर इंची रो देध जो मैंटी इज इक्वल तोशेओ वी पिल्कुछ सही है जो जैसे की निधेन ठानल या अमोमिया था लोटर ऑक इस पर टेपार करती हैं उट फेंडेंड आरिण यह वाइन काली एक पर किसे टेपार चारएं करने ते छोड़ है मेरे पेंड ते ओक वोगी वो किस मेरेटिकर हही बॉंड पेर पे, अगर आप यहां पे देखो तो इसमें कितने बॉंड पेर है, 1, 2, 3, 4, यहां पे कितने है, 1, 2, 3, और यहां पे कितने only 2, means इसमें जो इन तीनों की जो शेप है, वो अलग है, क्यों? क्योंकि इन तीनों के अंदर जो बॉंड पेर है, वो अलग अलग है इसमें कितने bond? 4 इसमें कितने bond? 3 इसमें कितने bond है? 2 means तिनों में bond अलग है तो इसकी जो shape होगी वो भी क्या होगी? अलग, but तिनों की geometry क्या होगी? same यहाँ क्यूंकि geometry किस पर depend कर रही है यह आप आपने fourth rule में देखेगा जोए ठीकिस पर depend कर रही है bond pair और long pair दोनों पर depend कर रही है बन जो shape है वो किस पर only depend करती है bond pair पर इसको एक पर revise कर ले means electron के पीच में आपस में क्या होती है repulsor second इन में जो सबसे ज़यादा repulsor होती है वो किस के पीच में long pair long pair के पीच में फिर long pair bond pair के बीच में और third bond pair और bond pair के बीच में next rule क्या था जो geometry है वो only किस पर depend करती है bond pair पर और जो shape है वो किस पर depend करती है sorry geometry किस पर depend करती है bond pair और long pair पर और जो shape है वो किस पर depend करती है only bond pair पर क्या करती है depend करती है clear है अब हम उसटी को इसका क्रेंगे सबसे पहले आपको जन्य की बीटा में जेंग और रहे है और जेड क्या होता है बोन पेर प्लसर लोन पेर इसकी जुमेल्टरी क्या होगी ठीक है इसका स्ट्रेक्चर क्या होगा करिया इसमें कॉमन सी हाई ब्राइडाइजेशन होगी वो भी नौट कर लें उसके बाद में कुछ एक एकजामपल भी आपको बताएंगे कौन-कौन से इसके एकजामपल है वो भी आपने करने है नौट कर लें सबसे पहले आप यह तेबल पना लें और इसके तरह नोट करें क्या क्या नोट करने आपको सबसे पहले इसकी जयन की वैल्यू means total कितने bond होगे या hydrogen कितनी होगी bond pair, long pair, zometric इसका क्या structure होगा कौन सी hydrogen होगी और bond angle कितना होगा बॉन्ड एंडल क्या होगा इसका वो भी नोट कर लें तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जैड की वैली होगे टू है जैड की वैली होगे टू है तो आपको पता होगा हाइड़ेशन कौन सी पताए थी सबसे पहले अगर जैड की वैली अगर 3 आती है तो कौन सी होगी हाइड़ेशन वो भी हम दिसकस करेंगे तो सबसे पहले हैं अगर जैड की वैली टू है تو दौनों के दौनों अगर बोन पेर है तो लोगना पेर क्या होगे? जीरो, means दोनों के दोनों के bond pair है, तो loan pair क्या होगे, जीरो फोर एक्जम्पल, अगर मैं एक्जम्पल लेता हूँ B E C L 2 का, तो beryllium कितने bond form कर रहा है, 2 bond form कर रहा है, अगर ये 2 bond form कर रहा है, तो इसमे किसी तरह का कोई भी loan pair नहीं होगा, और इसमें जो bond handle होगा, वो कितने का होगा, 180 का, means अगर hybridization SP, R E I और इसमें, जेड की वेजिक 2 है और दोनों के दोनों bond pair है, तो इसमें जो bond होगा, वो कितना होगा, 180 का, और हमने एक्जम्पल कौन सा लिया यहाँ पे, B E C L 2 का, दूसरा यह structure है, आपके सामने यहाँ पे मैं structure भी बना रहा हूँ B E, और कलोरीन कितने थे दो, और यहाँ पे bond angle कितने का अपना होगा, 180 का, इसमें क्या होगा bond angle, अब बात करते हैं, इसकी जुमाइट्री की इसकी जुमाइट्री होगी, वो क्या होगा, linear और यह कुछ एक learning इसाए topic, आप note कर लें समझने के साथ, आपने कुछ learning भी है, आपको याद भी रखना पड़ेगा means अगर इसमें दो bond बनते हैं, उसकी कौन सी होगी, linear और इसका एक example आपने ले लिया B E C L 2, हाइडेशन मैंने पहले ही बिताया है, आपको अभी बता रहा हूँ कौन सी होगी, SP, bond अगल कितने का, वन नहीं ठीका, और कैसे होगा, यह आपने यहाँ पर नोट कर लिया example आपने कौन सा लिया है B E C L 2 second, अगर मैं यहीं पे इसकी ज़ड़ी की वाज़ी और एक bond है, तो इसमें किसी तरह की कोई भी इसकी geometry या इसकी shape नहीं होने वादी, वो simple bond होगा, for example दो atom के पीज में bond में रहा है, तो उसमें कोई bond है, अगल भी show, नहीं होने वादा third, अगर हम यहाँ पे zero bond pair और दो lone pair ले ले लें तो ऐसा कोई भी example है यहीं ठीक है, तो इसका मतलब किसी तरह किसी structure के अंदर कोई ना कोई तो bond होगा और बिना bond के कोई structure possible नहीं है तो यह possible नहीं होगा कि दोनों ही lone pair हो, कोई bond ना हो, third अगर हम बात करें, इसमें 3 bond होगे means, Z की value कर 3 है और तिनों के तिनों अगर bond पेर होए means, lone pair की value तब कितनी होगी जीरो, तब जो geometry होगी वो कौन से होगी trigonal planner क्या होगी trigonal planner इसकी क्या होगी, geometry होगी और अगर हम बात करें example की, तो B CL3 और इसमें जो bond angle होगा वो कितने का होगा 120 का means, इसमें जो bond angle होगा वो कितने का होगा 120 degree का होगा और इसकी hydration कौन से होगी कौन से होगी 1 means, S और T में कितने होजाएंगे 2 means, कितने होगे 2 प्लस 1, 3 तो जिसमें Z की value 3 है उसमें hydration कौन से होगी S, T, 2 और bond angle कितना होगा 120, example हमने कौन से होगी है B, C, L, 3 next में अगर देखें total अगर जैड़ की value 3 है और 2 bond pair है और 1 क्या है? lone pair है for example, SO2 SO2 तो इस sulfur में एक lone pair और 2 क्या होते है bond pair होते है एक sulfur के साथ में इदर lone pair लगा होगा है और 2 क्या है? bond pair है अब देखिए आप इसकी जो zmetry है वो क्या होने वाड़ी है? 3 के count, trigonal, planner बट जो इसकी जो shape होगी वो क्या हो जाएगी? change आपने यहाँ पर एक shape का option हो डालना है एक shape का option हो डालना इसकी जो shape होगी means इन दोनों की shape shape है क्योंकि जब lone pair 0 है तो geometry और जो shape है वो क्या होती है? बट यहाँ पर lone pair आया अगर lone pair आया तो इसकी जो geometry तो क्या रहेगी? trigonal, planner नहीं है बट इसकी जो shape है वो change होगी इसकी shape क्या होगी? band shape क्या होगी इसकी? band shape और इसमें जो organization है वो भी क्या होगी? same होगी बट इसका जो bone angle है वो 120 से क्या होगा? less होगा due to presence of a lone pair क्यों होगा? आपको next diagram बात करें अगर Z की value 4 है तो जो bond pair है वो चारो के चारो bond pair है कोई भी lone pair नहीं है तो इसमें इसकी जो geometry होगी वो क्या होगी? tetra-hedral क्या होगी? इसके tetra-hedral और shape भी क्या होगी? tetra-hedral same होगी for example, methane हमने ये पहले भी किया था क्या था? मेधे, hydration कोई जी होगी? SP3 और जो bond angle होगा वो कितने होगा? 109.28 और example हमने कोई सा लिया है? CH4 next अगर हम देखें जैनी की value 4 है तीन bond pair है एक lone pair है example हमने लिया ammonia, maze तीन bond pair और एक lone pair तो इसमें तब भी इसकी जो hydration होगी, वो कौन सी होगी? SP3 और जो geometry होगी, वो भी कौन सी होगी? tetra-hedral पर जो इसकी shape है वो change होगी क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला है कि अगर जैसे ही lone pair आएगा तो इसकी जो shape है वो geometry जैसे नहीं होगी वो इसकी shape क्या होने वाली है? change होने वाली है next अगरम बात परें इसका जो bond angle है वो भी less होगा 109.28 से क्यों होगा? due to presence of lone pair अब आप इसको समझ लें कि ऐसा क्यों होगा? जब भी किसी भी structure के अंदर कोई lone pair present होता है तो आप ने एक बात note किया भी कि सबसे ज़ना repulsion किसमें होती है? lone pair, lone pair में उसके बार में lone pair, bond pair में उसके बार में bond pair, bond pair में अब यहाँ पे एक lone pair present है और जो bond angle पहले कितने का था? 109.28 पा बट जैसे ही lone pair आया इस lone pair और bond pair में repulsion क्या हो रहिए? जादा हो रहिए तब इस bond pair, bond pair ये ढ ereलो bond है और इसमें जो repulsion हो रही है वो इस lone pair और bond pair में repulsion क्या होगी? जादा होगी यह repulsion क्या होगी? लेस होगी अगर ये repulsion जादा है तो ये इसको कया करेगा? रिपले करेगा और अगर यह रिपले करेगा तो दुनों क्या आजाएगे बास पास आजाएगे जो पहले 109.28 का था अब वो लेस हो गया बास बट्वाट पैर जितने जादा होंगे उसमें बास अंगल उतना कम होगा तो पास पैर सादान इसका जो बोड अंगल है वो क्या हो रहा है चेंज हो रहा है मेंस लेस हो रहा है तो एक्जम्पल जो हमने याद पर लिया है कौन सा अमोह नहीं है नेक्स्ट अगर हम बात करें चार जेड़ की विल्यू कुतनी है फॉर और दो बोल्ड पेर और दो क्या है लोल्ड पेर जमेक्ट्री सेम टेटर है और एक्जम्पल ले अब भी अपने लिया है मोटर का जिसमें दो लोल्ड पेर और दो क्या है बोल्ड पेर इसकी शेव कैसी थी बैंक शेप एंगुलर शेप वे शेप भी बोल्ड जक्तेश को बट हाई बाइशन कौन सी होगी SP3 और जो बोल्ड एंगल होगा वो 109.28 से कम होगा और कितना था? 104.5 डिगरी का बोल्ड एंगल था कम हुआ था किसके कान? दिव टू पर्जेंट्स ओफ लोन पेर अब आप तिन्नों स्ट्च्चर वो देखो तिन्नों में 4-4 बोल्ड है इसमें 4-4 बोल्ड है इसमें 3 बोल्ड एंगल ये लोन पेर है इसमें 2 बोल्ड पेर और 2 लोन पेर है तो जिसमें लोन पेर जादा है उसमें रिपल्सन भी जादा होगी और बोल्ड एंगल भी कम होगा means अगर हम देखे इसमें बोल्ड एंगल ल्चिरो 4.5 इसमें 107 चां कोई भी लाँ पीर नहीं है तो लोग पीर, जैसे जैसे बढ़ेंगे, बोर्ने हिगल कम होता जाएगा डिवीर नॉपीर अंब लॉपीर, तो उसके बाद में, नेक्स्ट कुछ से रहा हैं जिसमें अगर फाइव होगे तो जो जमेट्री होगी वह कौन सी होगी ट्राइग और बाए पीरा विड़ल यह आपके सामदे एक टेबल आई हुई है इस टेबल पर आप नोड किजिएगा कि अगर अगर पांचों के पांचों बोन पे रहा है और इसमें किसी तरह का कोई लोन पेर नहीं है तो इसकी जमेट्री कौन सी होगी ट्राइगोर्नल बाय पेरामीडल शेप भी सेम होगी एक्जम्पल अपने नहीं लिया पीसील फाइव का पीसेल फाइव में दो जो बोन अंगल है वो 90 के होते हैं और तीन बोन अंगल कितने के ह इसमें जो होगी वह कौंसी होगी अकर इसमें पांच जैनकी वर्याइव आई हुई है तो हैवरेशन कौन सी होगी ऐस पीडी कौन यह थी आपको बता दिए एक्सम्पल यह अपने पीसल फाइव का ऐसे ही इसले अगर लोन पेर बढ़ते जाएंगे तो बोन पेर चाह रहे प्रण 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 होएंगे और इसकी जो शेप है वो भी क्या होगी और शेप चेंज होने के साथ साथ इसका जो बॉंड एंगल है वो भी क्या होगा चेंज होगा द्योंड रिपल्शन बिट्विल लॉंड पिर रहा है जो बाकी रहे हैं शिक्स वड़ा एक्जामपल वह आख खुद कीजिए अगर 6 बॉंड है तो कौन सी होती है जोमेट्री अक्टा हैड्रल जिसमें 6 के 6 बॉंड है कि इतने के होती है 90 एक्जामपल एक्जामपल सफ 6 और इसके अंदर जो इसकी हाइडाजिशन होगी वह कौन सी होगी SP3 day 2 SP3 day 2 होगी और इसमें अगर जैसे जैसे बॉंड पेर कम होंगे और लोगों पेर बढ़ेंगे तो इसकी जो शेफ चेंज हो रही है और इसमें जो बॉंड हेंगर चेंज हो रहा है वो नोट कर लें क्योंकि यह कुछ लर्णिंग टॉपिक है यह आपको याद रखना हो तो आपकर लोगों और इसी कित्रियों आपने यह पूरी टेबल बना रही है और इसको ही और आपके साथ होगी क्योंकि जब तक आप chemistry बढ़ रहे हो यह structure आपको करने बढ़ेंगे और इन structure के true इन structure के true आपको बता हुआ कि structure की hydration कौन से है structure में bone angle क्या है structure की shape क्या होगी structure में जो गर bone angle change हुआ है तो क्यूं हुआ है करते हैं कि जो shape change हुई है या bone angle change हुआ है क्यूं हुआ है और इसमें कितने bone pair है क्यूंकि जब तक आप chemistry बढ़ाओगे यह structure आपको करने होगे और उन structure के लिए यह table आपको याद रखनी होगी कैसे इसमें change आया था क्यूं आया है क्यूं इसकी shape change होई मैं परस्ते से revise करना हूँ note कर ले अगर जैड की value है हमने valence cell से valence electron से इसको calculate किया था bone pair कितने है two कोई भी lawn pair नहीं है अगर कोई lawn pair नहीं है तो geometry हो जो shape है वो क्या होगी शेम होगी और अगर टू है तो इसकी foundation कोई सी होगी SP bond angle केतने का 180 का अगर three है तिन्नों के तिन्नों bond pair है वोई lawn pair नहीं है तो इसकी geometry हो shape क्या रही है और यह same रहने बाड़ी है hybridation कोई सी होगी SP2 bond angle 120 अगर 3 है चैट की value दो बोन पेर और एक लोन पेर दो बोन पेर और एक है लोन पेर है तो इसकी जो geometry हो तो सेम है बट इसकी जो shape है वो जेज हो जाएगी due to presence of a lawn pair और इसका जो hydration है वो भी सेम रहेगा बट जो बोन आकल है वो चैज होगा क्यों क्योंकि लोन पेर में रिपल्सन जड़ा होती है अगर 4 है तो चार बोन पेर और कोई भी लोन पेर मी उससे उसकी जो shape और बोन एंगल क्या होएगा चेंज होएगा यह टेबल जो आपके सामने थी उस टेबल के द्रिव आप इसको easily कर सकते हो आप इसको नोट बूक पे बना के देखिएगा क्या इसमें changes आए है अब हम बात करते हैं इसके जो bone angle जो change हुए है उसका भी एक पर ambiscus कर लेती है और note कर लो आप इसको और यह बनाने जरूरी है क्योंकि next अगर आपको lecture समझना है तो उसके लिए यह lecture जरूरी है for example अगर हम बात करें in case of water in case of ammonia in case of methane और इन तिन्नों में जो central item है वो हमें कैसे बचले क्योंकि list number है इसमें एक oxygen है इसमें एक nitrogen है इसमें एक carbon है इसमें दो lone pair थे और दो ही क्या थे bond pair थे यह lone pair bond pair कैसे आए यह अपने previous जो वीडियो है उससे आपने calculate किया था और अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लें ammonia के अंतर एक lone pair 3 bond pair है और मिधेन के अंतर चारों के चारों क्या है bond pair अब देखिए आप इसमें जो पॉंड एंगल है वो है 109.28 का अब इसमें चार bond है इसमें भी चार इसमें भी 4 नहीं पति इसमें इक lone pair इसमें दो लोन pair है अगर आम देखिए इसका bond angle कम हुआ है इससे तो क्यों कम हुआ है क्योंकि इसमें कर लोड़ पेर प्रम्देबाद क्या था नों के लौन पेर में यहां जैनाहिति एम लोन तुरोच हो टिरोचि ऩयां जर्व लौन को करती है हिसका जो और अंगल खी इना। कम हो गया आ अब इसनानिक कन Sakya क्ज 가능 है क्या हो गया कि इसमें कि पर जन्ट brightly लोन पेर में रिपल सबसे जादा मिन्स यह दोनों एक दूसरी को रिपल कर रहे थे फिर यह लोन पेर इस बोनपर प्रप्रिकर लाए था और बोन एंगल और भी जो चोटा हो गया मीस यह बोन एंगल जो जेजुन हो रहे हैं दूट प्रजेंट सब्सक्राइब और जितने ज hybridization थी वह क्या थी? SP3, बट इसमें इसकी geometry क्या थी? Tetraidol, तेक्लों की geometry, same. क्यों? बनाके देखिएगा कैसे इसकी शेप और जो बोर्ड एंगल है वो क्या हो रहे हैं चेंज हो रहे हैं नेक्स अपने लेक्चर के अंदर हाइडरेशिन का शिकर करेंगे और उसके लिए ये लेक्चर जुरूरी है अदर्वाइज आप नेक्स लेक्चर को नहीं समझोगे तो अगर आपने पहले वाले लेक्चर भी देखें तो वह भी देख लें ताकि यह वाला लेक्चर भी आपको इसले समझासके थेंक्यू